भूगोल का जनक किसे कहा जाता है इसका उत्तर है हिकैटियस मानो भूगोल का पिता किसको कहा जाता है इसका उत्तर है कारल रिटर भूगोल आकरिति विज्ञान का जन्मदाता किसे माना जाता है इसका उत्तर है पेशल सौर मंडल के बारे में विश्व के समक्ष जानकारी प्रस्तुत करने का स्ट्य किस विद्वान को है इसका उत्तर है कौपर निकस भूगोल भूतल का अध्ययन है ऐसा किसने कहा था इसका उत्तर है कांट किसी ग्रह के चारो ओर परिक्रमा करने वाले छोटे आकासिय पिंड को क्या कहा जाता है इसका उत्तर है उपग्रह नार्वे में आधी रात के समय सूरज कब दिखाई देता है इसका उत्तर है इक्किस जून सौर मंडल का जन्मदाता किसे कहते है इसका उत्तर है सूरज एक ग्रह की अपने कक्ष में सूरज से नियुंतम दूरी को क्या काते है इसका उत्तर है उपशाओर सूरज के सबसे दूर कौन सा ग्रह है इसका उत्तर है वरूर ऐसा कौन सा ग्रह है जिसमें चंद्रवा के जैसा कलाए होता है इसका उत्तर है बुद्ध सूर मंडल का अत्यधिक तिवर ग्रह का नाम क्या है इसका उत्तर है बुद्ध कौन से ऐसे दो ग्रह है जिनके उपग्रह नहीं है इसका उत्तर है सुक्र और बुद्ध अंतरिच में तारा मंडल कुल कितने है इसका उत्तर है 89 सूरज का प्रकास धर्ती तक पहुँचने में कितने मिनट लेता है इसका उत्तर है आठ से तीन मिनट भुगोल के लिए जियोग्रेफिका सब्द का प्रयोग सबसे पहले किस ने किया इसका उत्तर है इरेटोस्थनीज अईसा किस ने कहा था कि भुगोल प्रित्वी को केंद्र मानकर अध्यन करने वाला विज्ञान है इसका उत्तर है वारेनियस सूरज के चारो तरफ घुमने वाले खगोली अपिंड को क्या कहा जाता है इसका उत्तर है ग्रह सौर मंडल में सभी ग्रहों के संच्चा कितनी है इसका उत्तर है आठ सौर मंडल की खोज किसने किया है इसका उत्तर है कौपर निकस भुगोल को मानव पारिष्थितिकी के रूप में परिभासित करने वाले विद्वान का नाम क्या है इसका उत्तर है एच एच बैरोज ग्रहों की गतिका नियम प्रतिपादन किसने किया इसका उत्तर है केपलर कौण सा ग्रह सुरज के सबसे नजदिक है इसका उत्तर है बुध बुध सुरज का एक चक्कर लगाने में कितना समय लेता है इसका उत्तर है अठासी दिन किस ग्रह को प्रिथिवी की बहन कहा जाता है इसका उत्तर है शुक्र यूरोप वासी किस ग्रह की पुजा देवी के रूप में करते थे इसका उत्तर है शुक्र साम का तारा कौन से ग्रह को कहा जाता है इसका उत्तर है शुक्र साम का उत्तर है कर ऊत्तर है यूरोप ऑ good